Hi everyone, welcome to easy way commerce classes. मैं हूं तबिता और हम लोग कर रहे थे cash flow statement चैप्टर। इस चैप्टर में हमने इसका बेसिक कंसेप्ट और कुछ एडजस्टमेंट सीख ली थी। आज के इस वीडियो में हम आगे की एडजस्टमेंट सीखेंगे जो कि आपको मेन क्वेश्चन सॉल्व करने में हेल्प करेगी। तो इन एडजस्टमेंट्स को हम ध्यान से समझेंगे। आ, आज के इस वीडियो में मैं सबसे पहले स्टार्ट करूंगी Fixed Asset के साथ। देखो, Fixed Asset होते कौन से हैं? जो लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए कंपनी परचेज करती है, जिन्हें नॉन करेंट एसेट्स भी कहा जाता है, जैसे कि हमारी land and building, plant and machinery, तो ये सब हमारे Fixed Asset होते हैं। ठीक है, बैलेंस शीट में हमें नजर आते हैं। अब क्या एडजस्टमेंट है? सबसे पहले अगर Fixed Asset इंक्रीज हो रहा हो, लाइक एक लाख से दो लाख हो रहा है, तो हम उसे परचेज मानते हैं और उसे कहाँ दिखाते हैं? देखो, जब भी हम कोई एसेट परचेज करते हैं तो बिजनेस इट मीन्स इन्वेस्ट कर रहा है वो अमाउंट, ठीक है, तो उसे इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में दिखाया जाता है क्योंकि बिजनेस की वो इन्वेस्टमेंट है। कोई भी एसेट हो, बढ़ रहा है Fixed Asset, तो वो हमारी इन्वेस्टमेंट है, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में जाता है और माइनस होता है। माइनस इसलिए होता है क्योंकि ऐसा करने से कंपनी के पास से पैसा जाता है, तो पैसा का मतलब पैसा यानी कि अमाउंट का आउटफ्लो होता है, इसलिए उस अमाउंट को माइनस किया जाता है, राइट। अब ये तो था इंक्रीज की बात, अब हो डिक्रीज, यानी कि आपका एसेट एक लाख से घटकर अस्सी हजार का हो गया, डिक्रीज हो रहा है और हमें कोई भी सेल की इंफॉर्मेशन नहीं गिवन। डिक्रीज का मतलब होता है सेल करना और हमें सेल की इंफॉर्मेशन कुछ भी गिवन नहीं है, राइट। तो इस केस में हम उसे डेप्रिसिएशन ट्रीट करते हैं, यानी कि हम ट्रीट करेंगे कि ये एक लाख से अस्सी हज़ार यानी कि बीस हज़ार कंपनी का डेप्रिसिएशन हो गया उस पर्टिकुलर एसेट पर, एंड उसे हम कहाँ दिखाते हैं? Non cash and non operating item, जो कि मैंने आपको कराया है रिवर्स गियर नंबर टू सिखाकर, उसमें प्लस किया जाता है क्या चीज़? डेप्रिसिएशन, ठीक है। तो इस अमाउंट को यानी कि जो डिफरेंस है ट्वेंटी थाउजेंड वो वहाँ दिखाया जाएगा और क्या होगा? प्लस होगा, क्योंकि वो नॉन कैश आइटम है। डेप्रिसिएशन में कोई भी पैसा आउटफ्लो नहीं होता, राइट। तो ये था सिंपल। अब बात करते हैं जब हमें कुछ ऐसी एडजस्टमेंट गिवन हो कि हमारे एसेट इंक्रीज हो रहा है और इंक्रीज होने के साथ साथ एक एडजस्टमेंट गिवन है। सिंपली इंक्रीज हो रहा था, कुछ गिवन नहीं था तो हमने परचेज माना था, लेकिन इंक्रीज हो रहा है और हमें इंफॉर्मेशन क्या गिवन है कि a piece of machinery is sold at rupees fifteen thousand, यानी कि एसेट बढ़ रहा है लेकिन हमने कोई मशीन का पार्ट बेचा भी है, तो हमने जो मशीन का पार्ट बेचा है वो कितने का बेचा? Sold at rupees fifteen thousand having a book value of rupees twenty thousand. बीस हज़ार की चीज़ पंद्रह हज़ार में बेच दी।
During the year depreciation charge rupees twenty thousand और इस साल बचे हुए पार्ट पे डेप्रिसिएशन लगाया बीस हज़ार। तो इसको सॉल्व कैसे करते हैं? सबसे पहले जब भी आपको एडजस्टमेंट आ जाए इट मीन्स आपको एक अकाउंट बनाना है। वो जो भी एसेट है, अगर इस केस में वो मशीनरी है तो हम मशीनरी अकाउंट बनाएंगे। अब मशीनरी अकाउंट बनाने के लिए हम पर्टिकुलर अमाउंट पर्टिकुलर अमाउंट लिखेंगे। उसके बाद मशीन कंपनी के लिए एसेट होता है तो उसका बैलेंस बीडी डेबिट साइड से किया जाता है, ठीक है। और कोई भी लाइबिलिटी अगर बीडी किया जाता है किसी लाइबिलिटी का तो credit साइड से किया जाता है, क्योंकि लाइबिलिटी का नेचर credit का होता है। और यहाँ पे हम एसेट की बात कर रहे हैं तो एसेट का नेचर डेबिट का होता है, तो अगर बढ़ता है तो डेबिट किया जाता है, कम होता है तो credit किया जाता है, राइट, जो कि हमने इलेवेंथ क्लास में सीखा है। अब इस केस में हमारा बीडी कितना है, एक लाख। हमारे पास मशीन थी एक लाख और बैलेंस सीडी कितना है, दो लाख। तो सबसे पहले आप by balance BD O to balance BD and by balance CD लिख दोगे, ठीक है, जो कि हमें गिवन था। अब हम आते हैं सेल की इंफॉर्मेशन में, जिसमें हमें गिवन है कि हमने एसेट बेचा पंद्रह हज़ार का, तो हम यहाँ पे एंट्री करेंगे बाय बैंक अकाउंट फिफ्टीन थाउजेंड, क्योंकि जब भी एसेट बिकता है बैंक में पैसा आता है और मशीन credit हो जाती है, कम हो जाती है, तो मशीन की credit साइड एंट्री पोस्ट की जाएगी। कितने से, जितने का आपने बेचा। इस मशीन के पार्ट पे कोई भी डेप्रिसिएशन की डिटेल गिवन नहीं है, अगर दी गई होती तो हम डेप्रिसिएशन भी लिखते, राइट। आप बीस हज़ार की चीज़ पंद्रह हज़ार में बेच रहे हैं तो लॉस कितने का हो रहा है, पाँच हज़ार का, तो वो लॉस हम credit साइड ही दिखाएंगे। किस नाम से, by profit and loss account, bracket में हम मेंशन कर देंगे कि वो लॉस है, कितने का है, फाइव थाउजेंड। और अगर यही हमें प्रॉफिट हो रहा होता तो हम प्रॉफिट डेबिट साइड दिखाते, ओके। अब अभी हमें लॉस हो रहा है तो हम लॉस credit साइड दिखाएंगे। अब हमारे एसेट जो कि बेचा उसकी इंफॉर्मेशन हो गई। जब भी एसेट बेचा जाता है तो तीन चीज़ें आती हैं, एक तो बैंक में कितना पैसा आया और उस पर डेप्रिसिएशन कितना लगा था और हमने प्रॉफिट कमाया या लॉस कमाया, राइट। तो यहाँ पे उस पर्टिकुलर उस चीज़ पे जो हमने एसेट बेचा उस पर डेप्रिसिएशन नहीं गिवन, बल्कि हमें डेप्रिसिएशन गिवन है जो बचे हुए पार्ट पे हमने लगाया, तो हम वो भी लिखेंगे बाय डेप्रिसिएशन अकाउंट कितना लगाया हमने, बीस हज़ार का, ठीक है। तो यानी कि जो बचा पार्ट था उस पर हमने डेप्रिसिएशन चार्ज किया कितना, ट्वेंटी थाउजेंड। अब इस केस में हम इसकी टोटलिंग करेंगे जो कि यहाँ आएगी टू लाख फोर्टी थाउजेंड और यहाँ को भी टू लाख फोर्टी लिखेंगे और बैलेंसिंग फिगर निकालेंगे। बैलेंसिंग फिगर कैसे निकालेंगे, टू लाख फोर्टी यहाँ आ रहा है, इधर टू लाख फोर्टी में से वन लाख गया, तो वन लाख गया तो रिमेनिंग कितना बचेगा? वन लाख फोर्टी। तभी दोनों को प्लस करोगे तो कितना आएगा? टू लाख फोर्टी। तो हम बैलेंसिंग फिगर निकालेंगे और उसे अंडर दी हेड बैंक लिखेंगे। इट मीन्स ये हमने क्या किया? परचेज किया। कितने का एसेट परचेज किया? वन लाख फोर्टी का। तो जनरली जब भी आप एसेट अकाउंट बनाओगे तो आपको परचेज की फिगर फाइंड आउट करनी होगी, राइट। अब इस केस में हम कहाँ कौन सी आइटम पोस्ट करेंगे? देखो, जो भी चीज़ आपने परचेज करी है और जो सेल करी है, यानी कि पंद्रह हज़ार की सेल और एक लाख चालीस हज़ार की परचेज आपके इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में आएगी। अगेन परचेज एंड सेल आपके इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में आएगी। परचेज आप माइनस से शो करोगे और सेल आप प्लस से करोगे। और जो आपको लॉस हुआ है और जो आपने डेप्रिसिएशन चार्ज किया है, दोनों चीज़ें आपके लॉस और depreciation non cash and non operating items में ट्रीट किए जाते हैं और क्या होते हैं, प्लस किए जाते हैं। तो loss on sale of asset भी प्लस किया जाएगा, कहाँ पे? Non cash and non operating item में। सेकेंड चीज़, डेप्रिसिएशन भी प्लस किया जाएगा, कहाँ पे? Non cash and non operating item में। तो इस अकाउंट से जो टोटल आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी वो मिलेंगी चार। हम जो भी depreciation non cash and non operating item में दिखाते हैं वो वो वाला दिखाते हैं जो हमने बची हुई मशीन पे चार्ज किया, ना कि जो मशीन पर बेचने पर लगा था। तो बेचने पर हमें गिवन भी नहीं था, इसलिए हमने वो लिया भी नहीं क्योंकि गिवन ही नहीं था। अब यहाँ पे जो गिवन है वो बचे हुए पार्ट पे गिवन है और इसे हम कहाँ दिखाएंगे? Non cash and non operating item में। तो इस अकाउंट से हमारे पास चार इन्फॉर्मेशन आएगी, परचेज की, सेल की, डेप्रिसिएशन की या फिर लॉस की। लॉस है या प्रॉफिट की। तो चार इन्फॉर्मेशन को आपको cash flow statement में दिखाना है, राइट। अब हम करेंगे इससे आगे की एडजस्टमेंट। आई होप आप लोगों को ये पार्ट समझ आया होगा। तो अब हम करते हैं आगे जिसमें Fixed Asset की और क्या एडजस्टमेंट्स आ सकती हैं। देखो, इसमें हमें मशीन गिवन होगा, लाइक जैसे मैंने प्रीवियस में लिया कि वन लाख से टू लाख हो रही है, लेकिन उसके साथ साथ हमें एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन भी गिवन होगा मशीन पर, कि मशीन पर डेप्रिसिएशन कितना अभी तक लग चुका है, जो कि अमाउंट गिवन होगा, जिसमें मैंने एग्जांपल लिया चालीस हज़ार और दो हज़ार उन्नीस का पचास हज़ार। तो आपको दो अकाउंट की इंफॉर्मेशन गिवन होगी। ये बेसिकली ओरिजिनल कॉस्ट मेथड होता है ना, कि भाई हम जैसे जो हमने इलेवेंथ में प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन किया था कि डेप्रिसिएशन का पैसा जोड़ के चलते थे, ये वही चीज़ है। इसमें हम माइनस करते हुए नहीं चल रहे, बल्कि डेप्रिसिएशन को जोड़ कर चल रहे हैं। तो इस केस में हमें अगर सिर्फ इतनी इन्फॉर्मेशन गिवन हो, कोई एडजस्टमेंट ना गिवन हो, तो हम उसे कैसे दिखाते हैं। देखो, अगर हमें सिर्फ इतना गिवन है तो आप मशीन देखो एक लाख से दो लाख हो रही है, बढ़ रही है एक लाख से, तो इन्वेस्टिंग में जाके माइनस हो जाएगा एक लाख रुपए।
आपका डेप्रिसिएशन 40 से 50 हो रहा है, इट मीन्स डेप्रिसिएशन 10,000 इस साल लगा है, तो depreciation non cash and non operating item में जाके प्लस हो जाएगा 10,000 से। ये तब की जाती है बात जब कोई और इन्फॉर्मेशन गिवन ना हो। अब जब बात आती है दूसरी, जब इंफॉर्मेशन गिवन हो और इंफॉर्मेशन में सेल की बात करी गई हो, तो during the year a machine costing rupees twenty thousand, machine जिसकी वैल्यू 20,000 है और उस पर अभी तक 5,000 का डेप्रिसिएशन लग चुका है और हम बेच रहे हैं उसे 10,000 रुपये में, यानी कि 20,000 की मशीन 5,000 का डेप्रिसिएशन लग भी गया तो भी 15,000 वैल्यू आ रही है और हम बेच रहे हैं 10 में, यानी कि 5,000 के नुकसान पे। ओके, तो इस केस में जब हमें इंफॉर्मेशन गिवन होगी हमें अकाउंट बनाना पड़ेगा। जैसे हमने पहले सीखा सिर्फ मशीन अकाउंट बनाते थे, लेकिन इस केस में हमें एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट भी बनाना पड़ेगा। तो देखो जो मशीन अकाउंट बनाते थे अभी सिखाया आपको, बैलेंस बीडी आप डेबिट साइड से करोगे, बैलेंस सीडी आप credit साइड पे करोगे। बैलेंस बीडी 1 लाख जो कि 2018 की फिगर है और बैलेंस सीडी 2019 की फिगर 2 लाख रुपए हम लिख देंगे, राइट। अब हम मशीन कितने की बेच रहे हैं, बाय बैंक अकाउंट में डाल देंगे। कितने की बेच रहे हैं हम, 10,000 रुपए की, ठीक है। इस पर लगा डेप्रिसिएशन कितना है, इस पर लगा डेप्रिसिएशन है 5,000 रुपये अभी तक का, तो वो हम डेप्रिसिएशन यहाँ से निकाल के ले जाएंगे। तो यहाँ से कैसे निकाल के ले जाएंगे वो मैं अभी आपको बताती हूँ। पहले हम डेप्रिसिएशन इस पार्ट पे जो लगा हुआ है वो कितना लगा है, 5,000। तो यानी कि अगर 20,000 रुपये की मेरी कोई चीज़ थी उस पर 5,000 रुपये अगर मैं डेप्रिसिएशन लगा भी दूँ, यानी कि मैंने अगर उसे यूज़ करा और 5,000 तक की उसकी वैल्यू कम हो भी गई तो 15,000 होनी चाहिए ना। मैं बेच रही हूँ 10 की, तो मुझे 5,000 का लॉस हो रहा है, जो by profit and loss account bracket में लॉस कितने का, 5,000 का। हम दिखा देंगे कैसे निकाला। 20,000 रुपये की चीज़ पर डेप्रिसिएशन लगा 5,000, तो उसकी वैल्यू होनी चाहिए 15, हम बेच रहे हैं 10 की, तो हमें लॉस हो रहा है 5,000 का, राइट। तो ये मशीन अकाउंट यहाँ तक जैसा अभी तक हमने बनाया था सेम वैसी बनेगा। अब यहाँ का टोटल करेंगे, that is two lakh twenty thousand, और उसमें से हम ये साइड माइनस करेंगे तो वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड इस तरफ आएगा, जिसे हम under the head to bank दिखाएंगे। और ये क्या निकला हमारा, ये निकला हमारा परचेज कि हमने कितना परचेज किया। तो यहाँ से हमें इंफॉर्मेशन कौन कौन सी लेंगे, परचेज की, सेल की, उस पर प्रॉफिट या लॉस कितना हुआ, उस मशीन पे कितना डेप्रिसिएशन लगा वो नहीं लेंगे, बेचने वाले पार्ट पे डेप्रिसिएशन नहीं लेंगे, हम लेंगे बचे हुए पार्ट पे डेप्रिसिएशन कितना लगा। तो उसके लिए हमें एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट बनाना है। एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन कंपनी के लिए एक तरीके से लाइबिलिटी होता है, तो उसका बैलेंस बीडी credit side से किया जाता है। तो चालीस हज़ार दो हज़ार अट्ठारह की फिगर हमारी बैलेंस बीडी होगी और 2019 की फिगर हमारा बैलेंस सीडी होगा जो कि है पचास हज़ार। ये लिखने के बाद आप कितना डेप्रिसिएशन इस चालीस हज़ार में से ये पाँच हज़ार जो एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन जो मशीन आप बेच रहे हो वो ऑलरेडी इस चालीस में जुड़ा हुआ था, लेकिन आप मशीन बेच दी तो उस पर से डेप्रिसिएशन भी निकल गया। तो हम इस चालीस हज़ार में से पाँच हज़ार पे जो मशीन का पार्ट हमने बेचा वो डेप्रिसिएशन ट्रांसफ़र करेंगे। तो अब ये लाइबिलिटी हमारी कम हो रही है, इसलिए मैंने इस डेप्रिसिएशन को डेबिट साइड दिखाया। किस नाम से? टू मशीनरी अकाउंट, क्योंकि हमने जो बेच रहे हैं मशीन का पार्ट उस अकाउंट में इस डेप्रिसिएशन को यहाँ से निकाल के ट्रांसफ़र कर देंगे। तो निकाला और यहाँ डाल दिया, तो जो भी हमारा सेल वाला पार्ट है उसका डेप्रिसिएशन यहाँ दिखा दिया जाएगा, राइट। अब again by balance balancing figure करेंगे। इधर का फिफ्टी फाइव थाउजेंड आ रहा है और यहाँ का जो बैलेंसिंग फिगर आएगा वो आएगा fifteen, fifty five minus forty, fifteen thousand और टोटलिंग में फिफ्टी फाइव आ जाएगा। तो जो ये अमाउंट निकला है वो हमारा by profit and loss account क्या निकला है हमारा, ये हमारा निकला, क्या निकला हमारा, ये हमारा निकला डेप्रिसिएशन बचे हुए पार्ट का। तो इसे हम डेप्रिसिएशन अकाउंट लिखेंगे कि हमारा डेप्रिसिएशन कितना निकला, पंद्रह हज़ार पे निकला बचे हुए पार्ट पे। तो ये पंद्रह हज़ार पे हमारा non cash and non operating part में दिखाया जाएगा। जैसा कि मैंने आपको बताया कि Fixed asset में से चार इन्फॉर्मेशन, चार इन्फॉर्मेशन निकल के आती है, परचेज की, सेल की, प्रॉफिट या लॉस हुआ या बचे हुए पार्ट पे डेप्रिसिएशन। तो यहाँ पे हमने बचे हुए पार्ट पे डेप्रिसिएशन निकाला जो कि हमारा निकला है फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़। तो वो हम दिखा देंगे और ये सारी इन्फॉर्मेशन हम जहाँ जिसकी जगह, जो कि मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ Cash Flow Statement में, वहाँ वहाँ इन आइटम्स को दिखाएंगे अकॉर्डिंग टू उसके नेचर से। तो I hope आप लोगों को ये पार्ट समझ आया होगा। अगर समझ आया तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें और अपने डाउट आप मेरे से Instagram पर या यूट्यूब पर पूछ सकते हैं। Thank you.